आज हम आपको ओपन मेरिच्स फिल्म की जानकारी दे रहे हैं इस फिल्म की शुरुआत में हम एक कपल रॉन और बेका को देखते हैं जिनकी लाइफ बिल्कुल बाम हो चुकी थी दरसल फैक्टरी में एक एक्सिडेंट के दोरान ड्रॉन की रीड़ी हड़ी थोड़ी किस गई थी इसके चलते वो पिछले दो महिनों से घर पर ही नल्ला बैठा अब घर चलाने की सारी जिम्मेदारी बेका के कंधों पर आ गई थी इसलिए उसने हॉस्पिटल में डेबल शि ही नहीं हो पा रही थी रॉन को लगता है कि जरूर बेकार में कुछ गड़ बड़ी है इसलिए वो उसे प्रेटिविटी कैप्सूल्स खाने के लिए भी देता है मेकार रॉन से कहती है कि हो सकता है कि तुम्हारे अंदर कोई प्रॉब्लम हो एक बार डॉक्टर से दिखाने में क्या जाता है रॉन कहता है कि ठीक है मैं कल डॉक्टर से मिलने जरूर जाऊंगा और हां कल तुम मेरे साथ मैक्स और मिंडी से मिलने चलना और अब अगले दिन दोनों मैक्स और मिंडी के घर उनसे मिलने पहुंचते हैं चारों दूसरे को पॉलेस के टाइम से ही जानते रॉन मैक्स के मस्त बंगले को देखकर समझ चुका था कि मैक्स की लाइफ पूरी तरह से सेट इसलिए वो मैक्स से कहता है कि तुम मुझे यार किसी नई बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन का जॉब ही दिला दो एक बार मुझे प्रोजेक्ट मिल जाए तो मेरी भी लाइफ सेट हो जाएगी पर मैक्स रॉन की बातों पर ध्यान नहीं दे रहा था बलकि वो तो मिंडी के साथ माचाटिक करने में लगा हुआ था मिंडी जब बेकार से उन दोनों की सेक्स लाइफ के बारे फूछती है तो एक पल के लिए रॉन और बैंका बिल्कुल मौन रट धारण कर लेते हैं देखकर मिंडी को समझने में देर नहीं लगती कि उन दोनों की सेक्स लाइफ भी बाम है वो रॉन से कहती है कि हमें देखो दोनों अलग अलग लोगों के साथ खपा धप रगत करते हैं और इस वजह से हमारी सेक्स लाइफ बिल्कुल मस चल रही है ना कोई जिक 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 और ना ही कोई जिक जिक तुम दोनों भी एक बार प्राय करके देखो ये कॉंसेप्ट रॉन सुख नाम की भी एक चीज होती है जो बेका को उन से नहीं मिल पा रही है इसलिए अगली सुभा वो दूनों दुबारा मिंडी के उसके बारे में एक दूसरे से डिसकस करते हैं यह बात बेक अपने हॉस्पिटल में जॉन के साथ भी डिसकस करती है जॉन ने यह जानकर उसके साथ ही कर पाओगे जॉन की बात मानकर बेका मिंडी को मिलने के लिए एक रेस्टरेंट में इन्वाइट करती है मिंडी बेका को समझाते हुए कहती है कि इस ओपन मेरीज से उन दोनों की लाइफ पहले से बहतर हो जाएगी घर में डाउट कि कहीं ओपन मेरीज को पाओगी और नहीं रोन तुम्हें चीट कर पाएगा मुझ पर भरोसात तो रखो अगर यह आइडिया मेरे और मैक्स के लिए काम कर सकता है तो आइम शूर कि यह आइडिया तुम्हारे रोन के लिए भी चुरूर काम करेगा अब बेकार और रोन दोनों ही इस ओपन मेरीज के बारे पता चुल जाता है तो बात मेरे गड़ सकती है वैल तो कारे करम की शुरूआत होती है इसमें रोन मिंडी के साथ लगा हो था तो वही दूसरी तरह मैक्स बेकार के साथ न पाटप करने में सारे इनाग चारों और एक दूसरे के पाटनर के साथ अब बिता रहे मेरे पैंडेंसी थी पर यह बताओ कि क्या तुम्हें ये करके मज़ा आया किया दिए करको बहुत आया उतना मज़ा में भी आया होगा कि नहीं कि उनकर रोन कहता है कि हां बात तो सही है और वह अपना तॉल्य कुंडिकर बेक के साथ करने में लग एक रात और मैक्स दोनों रॉन और बेक को अपनी साथ एक क्लम मिल जाते हैं जहां मेला भिया नाम की एक भांड लेडी उन चारों का स्वाग से स्वागत करती हैं और क्लम में उन चारों की ही तरह open minded भरे पड़े हैं रॉन वहां मौझूद लड़कियों को देखकर स्पर एक्सेटेड हुए जा रहा था कि तभी उसे मिल्डी की तयार दिलाती है कि वहां वह चारों आपस में घप घप करने आये हैं ना कि इसी अंजान आदमी के साथ फिर एक कमरे में पहुंचकर तारों दोबारा एक दूसरे के पांटनर के साथ पलंग तोड़ युद लड़ने में शुरू हो जाते हैं थकावट के मारे रॉन सो गया था और जब उसके आग खुलती है तो वह देखता है कि मैक्स और बेका वहां से गाइब है रॉन तुरत मिंडी को उठाता है और दोनों मैक्स और बेका को ड्रूनते हुए एक दूसरे कमरे में पहुंचते हैं मैक्स और बेका एक दूसरे से निकर सो रहे थे तो यह देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता क्योंकि चारों ने एक रूल बनाया था कि जो भी करना है एक ही कमरे में करना होगा अब इस बात से रॉन का मूड ओफ हो चुका था और वह बेकार में यह सब बंद कर न पड़ेगा सो उसे घर में आने के लिए काफी देरी हो जाएगी और अब रॉन सोचन लगता है कि बेका क्यों बिना वो कैसे अपनी गुजारेगा कि तभी अचानक उसका फोन पर उसी क्लब का एक एड़ी आता है जहां वो पिछली रात मैक्स और मिंडी के साथ घपापक क करने गया था रॉन दुबारा उस क्लम में पहुंचता है जहां उसकी मुलाकात एंगली नाम की एक लड़की से होती है उस लड़की की होटनेस देखकर रॉन की सांसे एक पल के लिए जैसे रुख सी गई थी एंगली बिना टाइम वेस्ट की यही रूम की अन बॉक्सिंग करने में लग जाती है और रॉन जैसे ऐसे खुद पर कंट्रोल करके महां से निकल लेता है अगली दिन रॉन बेका को अपने टेस्ट के लिए बारे में बताता है और कहता है कि तुम मेरी वजह से नहीं हो पा रही थी डॉक्टर ने कहा है कि मेरे में बच्चा पैदा करने क ताकत नहीं है और ये जानने के बाद बेका पूल तरह से अपसेट हो जाती है उसने रॉन के साथ अब ठीक से बात करना भी बंदगर दिया था एक दिन बेका के लिए कोई फूलों का इक गिल्दस्ता भिजता है जिसमें भेजने वाले का नाम नहीं लिखा हुआ था बेका को भीजने लगा रॉन ये भी कहता है कि आजकल कुछ जादा ही ऑवर टाइम करने लगी है और जब से मैंने उससे अपने टेस्ट के बारे में बताया है तब से वो मुझस ठीक से बात में नहीं कर रही है मैंने सोचा था कि इस ओपन मेरी से सब कुछ ठीक हो जाएगा और इ जोन से पता चलता है कि तीन मिहंटे पहले ही ऋस्पिटल से निकला है ये सुनकर रोन का शक और ज्यादा गहरा हो जाता है जो जॉन से पूछता और नहीं में आज सुबहां को फ्लावर्स भीजने में लगा। यहां हमें पता से चलता है कि अपन नेमीन कड़ा। ताकि दोनों घुरा इंवे प्रीगनेंटी भी हो चुकी थी। और जाहिर से बात है कि उसके पेट में किसी और का नहीं बल्कि मैक्स का ही बच्चा पल रहा बेकाब मैक्स को प्रेग्नेंशी के बारे में बताती है तो मैक्स खुशी से उचल पड़ता है तबी बेका उससे कहती है कि वो मुझे इस तरहें के फूलों का गुलदस्ता मत भेजा कर। रोम को शक हो गया मैकस बेका आपके था किसो सूल गुलडस्ता है और प्रिगर अब डेजा किसे रात जब बेका अपने घर पहुंश था गिला कह दस्पिस्ट में पत неп're ओफिए साथ ही साथ वह बेका और बेका प्रेगनेंट से लुक करता हैं। जूट कहती है कि उसके पेट में रॉण का बच्च पल रहा है। असलियत में हम और इंस जानते हैं कि कहीं ना कहीं रॉण भी अपनी सच्चाई चानता था। जी वो कभी बाप नहीं मन सकता। बेका कहती है कि मैं मॉल गई हुई थी, अपने होनेवल बच्चे के लिए कुछ शॉपिंग करने, अब इससे पहले कि रॉन कुछ और सवाल कर पाता। बेका रॉन के साथ बागाप करने लग जाती है, और अब रॉन बेका के लिए ब्रेकफास बिना रहा होता है, और तब ही दर्वाजे गंटे बस दे रॉन देखता है कि दर्वाजे पर कोई बेबी ट्रॉली रखकर गया था। रॉन बेका से पुछता है कि आखिरकर तुम्हारी प्रेग्णिसी के बारे में और कितने लोग जानते हैं। बेक कहते हैं कि मैं और तूँ अब बेका को भी लग रहा था। जरूर उसके ओपर कोई नजर रख रहा है। एक दिन जब रॉन और बेका मैकस और मिंडी के साथ जिनर कर रहे होते हैं तो उन चारों के फोन में एक ही मैसेज आता है। उस मैसेज में रॉन और एंगली की एक अश्लिल तस्विर थी जिसे देखकर बेका तुरंट गुस्सा हो जाती है। रॉन से उस बार ने में पूछने लगती है और वो कहता है कि हाँ मैं उस तुरात वापस क्लम में गया था और सिर्फ एक बार मैंने मचाटी से जादा उस लड़गी के साथ कुछ भी नहीं किया। लेकिन उसको रॉन पर यकीन ही नहीं हो रहा था। तब चारों को एक और मैसेज रिसीव होता है। इसमें इस बार मैकसा के साथ लिप्टा हुआ था। अब उस मैसेज की वजह से पासब पूरी तरह से प्लट चुका था। तो बेका जादा देर तक खुद को रोग नहीं पाती है और फाइनली ये वो सारा सच रॉन को बताने लगती है। इस सच के बाहर आने की वजह से अब चारों की लाइफ में भूचाला चुका था। एक रात जब हॉस्पिटल से काम खत्व करके अपने घर पहुंचती है तो वह देखती है कि पौन बना हुआ है। ठीक उसके सामने मिंडी अपने हाथ में बंदू के लिए खड़ी थी। वेगा को समझते दिर नहीं लगती है कि ये सारा की आधरा मिंडी का ही है। और वही उसे फुलो का गुल दस्ता भीज रही थी। तभी मैक्सिमी वहाँ आ जाता है। उसे भी मिंडी नहीं मुलवाया था गन पॉइंट पर उन दोनों को धमकाते हुए मिंडी उन्हें अपने कपड़े उतारने के लिए कहती है। पता चलता है कि वह फोटो भी मिंडी नहीं खीचे थे। बिंडी ने ये सब दोबारा से फूर्स आउन करने के लिए करा था क्योंकि वह रॉम से काफी ज़्यादा अपसिस हो चुकी थी। पाइनले चारों एक बार फिर से एक दूसरे के पार्टनर के साथ करने लगते हैं। अभी मिंडी ने रॉन का मज़ लेना करने में लग जाते हैं। इसी के साथ इस फिर्म का अद्धी एंड हो जाता है। जोस्तों इसी साथ इस सुन की जानकारी पूरी हुई। हमें उमीद है कि आपको जरूर पसंद आई होगी। कि हम फिर उपस्तितों के नहीं जानकारी के साथ तब तक लिए नमस्कार कर दो साथ होगी।